तो 13 February में MP Board का जो गणित का पेपर है उसमें टॉप मोस्ट जो क्वेश्चन मुझे लग रहा है, मैंने सारे क्वेश्चन देख लिए हैं। ये जो क्वेश्चन आपको दिख रहा है, दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्याएँ 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर है। बड़े वृत्त की उस जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए जो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है। तो ये क्वेश्चन टॉप मोस्ट है। इसमें अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो अभी तक आपने नहीं समझा है तो देखो इसमें क्या करना है। दो संकेंद्रीय वृत्त बना देना है। संकेंद्रीय वृत्त मतलब जिनका केंद्र एक ही हो, तो एक प्रकार की सहायता से एक वृत्त बना देना, फिर थोड़ा सा प्रकार और फैला के एक वृत्त और बना देना, ठीक है, इतना कर लोगे। फिर इसमें दिया जाएगा कि जिनकी त्रिज्याएँ 5 सेंटीमीटर और 3 सेंटीमीटर है, तो एक त्रिज्या 5 सेंटीमीटर आप मान लेना और एक छोटे वृत्त की त्रिज्या 3 सेंटीमीटर मान लेना, क्योंकि हमें पता है कि 5 बड़ी है 3 से, तो बड़े वृत्त की त्रिज्या 5 हो जाएगी और छोटे वृत्त की त्रिज्या 3 हो जाएगी। तो चित्र देखते चलो, समझते चलो, यहाँ पे 5 मान लेना, यहाँ पे 3 मान लेना, ठीक है। अब दोनों वृत्त को स्पर्श करती हुई एक जीवा हम खींचेंगे, तो यहाँ पे लिखा है कि बड़े वृत्त की जीवा, तो ये पूरा बड़ा वृत्त आपको दिख रहा है, बड़े वृत्त की जीवा ये है, देखो ये पी क्यू बड़े वृत्त की जीवा है, इसकी लंबाई हमें ज्ञात करना है, यानी पी क्यू हमें ज्ञात करना है। तो छोटे वृत्त को स्पर्श करती है, जो छोटे वृत्त को स्पर्श कर रही है, तो ये जो पी क्यू है ये छोटे वृत्त को स्पर्श भी तो कर रही है ना एम बिंदु पे। तो बस यहीं पे हमें लॉजिक मिलेगा कि अगर हम ये देखो ये एम बिंदु इसे मान लेंगे जहां पे स्पर्श कर रही है, तो यहाँ पे एक समकोण त्रिभुज बनेगा, क्योंकि ये देखो ये स्पर्श रेखा है और ये त्रिज्या है, तो स्पर्श रेखा त्रिज्या परस्पर 90 डिग्री का कोण बनाते हैं और 90 डिग्री के सामने ये कर्ण कहलाता है, समकोण के सामने ये कर्ण कहलाएगा और ये लंब आधार हो सकते हैं। तो पाइथागोरस लगा दोगे, तो पाइथागोरस लगाओगे तो क्या हो जाएगा, देखो इसको मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, इसमें जो लिखा है उसको देखने की जरूरत नहीं है, आप बस एक बार समझ जाओ। देखो क्या है, ये कर्ण है, तो कर्ण का वर्ग बराबर आप लिखोगे कर्ण का वर्ग यानी 5 का वर्ग बराबर लंब का वर्ग कितना है 3, तो 3 का वर्ग हो जाएगा और प्लस आधार क्या है एम क्यू, तो एम क्यू का वर्ग हो जाएगा। अब ये 5 का वर्ग 25 होगा बराबर 3 का वर्ग 9 हो जाएगा और प्लस एम क्यू कर देना, ठीक है। 9 का पक्षांतर करोगे तो 25 माइनस 9 और बराबर क्या हो जाएगा एम क्यू स्क्वायर हो गया। 25 में से यहाँ पे 9 घटाओगे तो 16 बचेगा, 16 बराबर एम क्यू वर्ग हो जाएगा, वर्ग हटेगा तो वर्गमूल आ जाएगा, तो अंडर रूट 16 बराबर क्या हो जाएगा एम क्यू हो जाएगा। 16 का वर्गमूल कितना होता है 4, तो एम क्यू का मान कितना आएगा 4, तो यहाँ पे एम क्यू 4 मिल जाएगा, तो जितनी ये होगी उतनी ही ये होगी, 4 होगी। क्यों? क्योंकि जीवा को जो त्रिज्या है या जीवा पे डाला गया लंब, ये लंब ही तो है जो 90 डिग्री का है, तो कोई भी जीवा हो उस पे वृत्त के केंद्र से जीवा पे डाला गया लंब जीवा को समान दो भागों में बांटता है। तो अगर ये 4 है तो ये भी 4 होगी, तो आपको लिख देना है कि एम क्यू अगर चार है तो पी एम भी कितनी होगी, चार होगी। लिख देना कि वृत्त के केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समान दो भागों में विभाजित करता है। मतलब अगर ये चार है तो ये भी चार ही होगी, क्योंकि समान दो भाग करने होंगे। तो पी एम भी चार हो जाएगी, तो टोटल पी क्यू कितनी हो जाएगी, चार प्लस चार, तो, तो टोटल आठ हो जाएगी। तो ये इस सवाल, इस तरीके से सवाल को करना है, बहुत ही आसान है। तो ये दो संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या है। बाकी आप देख सकते हो कि जो भाषा लिखी है कि ओ केंद्र वाले दो संकेंद्रीय वृत्त दिए गए हैं, तो आप इसी तरीके से लिख सकते हो कि ओ केंद्र वाले दो संकेंद्रीय वृत्त हैं जिनकी त्रिज्याएं क्रमशः ओ क्यू बराबर पाँच सेंटीमीटर है और ओ एम बराबर तीन सेंटीमीटर है, जहां पी क्यू बड़ी त्रिज्या वाले वृत्त की जीवा है तथा छोटी त्रिज्या वाले वृत्त की स्पर्श बिंदु एम पर स्पर्श रेखा है। बस आप कोण वगैरह बता सकते हो कि ओ एम लंब है, ये देखो ये ओ एम किस पे, पी क्यू पे लंब है, तो इसका मतलब है कि जो एम बिंदु पे कोण बनेगा वो नब्बे अंश का बनेगा। फिर यहाँ से ये पाइथागोरस की प्रोसेस है, आप ऐसे भी कर सकते हो या फिर जैसा मैंने आपको बताया आप उसी तरीके से भी कर सकते हो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मैं आपसे कहूँगा कि इसको अच्छे से कर लेना। इसका जो सॉल्यूशन है आगे ये लिखा है, तो आप इसको भी अच्छे से नोट कर लो, पूरा सॉल्यूशन है, आकृति वगैरह देख लो अच्छे बना के। और इस साल के लिए MP Board के लिए टॉप मोस्ट क्वेश्चन मुझे लग रहा है। बाकी इसके अलावा एक दो मैंने पूरा जो चैप्टर सिक्स है इसमें टोटल कितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने आपको बताए हैं, तो वो बहुत अच्छे से कर लेना। जितने क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ जरूर अच्छे से कर लेना, क्योंकि यहाँ पे जरूर आपको एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो अगर टॉप मोस्ट वन क्वेश्चन, अगर एक क्वेश्चन सेलेक्ट करना हो तो ये क्वेश्चन आपको जरूर अच्छे से कर लेना, टॉप मोस्ट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको रफ वे में समझाया है। हालांकि अगर आपको अभी भी समझ नहीं आया, थोड़ा बहुत दिक्कत है, तो डिटेल्ड वे में मैंने अपनी प्लेलिस्ट में समझाया हुआ है, तो वहां पे भी आप जाके देख सकते हो और इस वीडियो को, इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर सकते हो। बाकी और जो भी डाउट है कमेंट में बता करो। और एक चीज़ और है कि मैंने, अ, तेरह फरवरी के पहले गणित के लिए बहुत सारे हेल्पिंग वीडियो डाले हुए हैं, तो वो भी आप चेक कर लेना, ताकि आपको गणित में किसी भी प्रकार का डर भय ना लगे। हालांकि तीस परसेंट जो सिलेबस है उसे हटा दिया गया है, तो इससे आपका पेपर बहुत आसान आने वाला है, लेकिन उसमें भी अगर आप टॉपर बने तो बहुत अच्छी बात है। हालांकि पेपर जो मैंने अपनी ऑफलाइन कोचिंग के बच्चों के लिए गेस किया है, तो ये समझिए कि उसी में से पेपर आएगा, मैंने आपके लिए भी बताया हुआ है, आप एक बार देखिए जरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और एमसीक्यूज वगैरह तो इधर उधर से हम पूछ भी सकते हैं, मिल जाता है, लेकिन क्वेश्चन आंसर कोई नहीं बताएगा, इसलिए क्वेश्चन आंसर की तैयारी बहुत अच्छे से कर लीजिएगा। बाकी best of luck for exam, और इसके अलावा और भी कुछ क्वेश्चन बताऊंगा तो उसको भी देखते रहना, ठीक है। Thank you.